कितना भी काम कर लो, कभी ठकावट महसूस नहीं होगी, सांस लेने में कोई दिक्कत नहीं होगी और तुम्हारा शरीर गर्म होगा और ना ही कोई तुम्हें बीमारी होगी, बस अपना भोजन सही कर लो और भोजन के बारे में ही आज के इस वीडियो में हम आपको कहानियों के माध्यम से बताएंगे तो बिना देर किये चलिए उन कहानियों की शुरुआत करते हैं पहली कहानी आयुरवेद की अद्भुत शक्ती शरीर और बुद्धी और मन सब शान्त और होश्यार हो जाएगा जीवन का सबसे कीमती धन क्या होता है एक शिष्य ने अपने गुरु से सवाल किया गुरु ने इसका उत्तर देते हुए जवाब दिया कि चाहे मेरे पास पैसे ना हो, चाहे रहने के लिए छट भी ना हो, चाहे कोई सुख सुविधाय ना हो लेकिन अगर मेरा शरीर स्वस्थ है तो मैं दुनिया का सबसे धनवान आदमी सो शिष्य ने पूछा कि गुरु देव आपकी उम्र सौ साल को पार कर चुकी है और फिर भी आप इतने स्वस्थ हैं, आपकी बुद्धी बड़ी ही तीवर है और अपका चहरा भी सूर्य की तरह चमकता रहता है और वहीं पर आपके बदन से भी चंदन सी खुश्बू आती है शिष्य ने कहना जारी रखा कि गुरु देव मेरे मन में बहुत बार आया है कि मैं आपसे इसका रहस्य जानू लेकिन संकोच वश मैं आपसे पूछ नहीं पाता हूँ कृपया करके आज मुझे वो साधरन से नियम बताने की कुपा करें जिनसे मैं भी आपकी तरह स्वस्थ और निरोगी रह सकूँ न नियम अगर आसान होंगे गुरु देव तो उसका अनुसरण मेरे माता पिता भी कर पाएंगे क्योंकि वो बूढ़े हो चुके हैं और वो बहुत जटिल प्रक्रिया नहीं अपना पाएगा कृपया करके साधारण से तरीके बताना ताकि कोई भी ग्रस्त आदमी उन नियमों का पालन कर सरके गुरु देव ने कहना आरंब किया सबसे पहले उन्होंने बताया कि सबसे पहले तुम्हें पाचन तंत्र की क्रिया को समझना होगा जो भी आयुर्वेद का विद्वान होता है वो ये जानता है कि अगर आपका पाचन तंत्र लगातार भोजन पचाने में लगा हुआ है तो स्वाभाविक है कि उर्जा की एक खास मात्र आपका भोजन को बचा रही है इसी कारण ज्यादा भोजन करने के बावजूद आपका दिमाग और आपका शरीर अपने बेहतरीन स्तर पर काम नहीं कर पाता तुमने देखा होगा कि भोजन करने के बाद जब पाचन प्रक्रिया शुरू होती है तो हर जानवर नीचे बैठ जाता है वो बस बैठ जाते हैं क्योंकि दूसरी चीजों के लिए परियाप्त उर्जा नहीं बचती है चाहे वो मासाहारी हो या शाकाहारी हो हर जानवर खाने के बाद नीचे बैठ जाता है और ये इनसानों के लिए भी एक प्राकृतिक जहर खाने के बाद वो बैठ जाना चाहते हैं क्योंकि दूसरी चीजों के लिए परियाप्त उर्जा नहीं होती अगर आप अपनी पूरी क्षमता का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप अपने शरीर को ऐसा बना कर रखिए कि आप जो भी खाएं कुछ भी खाएं तो डेड़ से दो घंटे के अंदर आपका पेट खाली हो जाना चाहिए पेट खाली होने का मतलब है पेट की थैली खाली होना यानी कि जब भोजन आप के दूसरे भागों में चला जाता है तब पेट खाली हो जाता है क्योंकि आप में प्रक्रिया बिलकुल अलग होती है वो पाचन नहीं होता है वो उर्जा को ग्रहन करती है आंतों द्वारा इस उर्जा को ग्रहन करने के लिए ज्यादा उर्जा नहीं लगती है उर्जा लगती है पाचन क्रिया में जब खाना पेट की थैली में मौजूद हो तो बेहतर है कि आप अपनी गतिविधी को कम कर लें अब अगर सोचिए सारा दिन आपके पेट में खाना मौजूद रहेगा तो आप अपने जीवन की पूरी क्षमता कम कर लेंगे आप खुद देखिए कि जब आपके पेट में खाना मौजूद होता है तब शरीर कैसा महसूस करता है और जब पेट खाली होता है तब शरीर कैसा महसूस करता है आप खुद पाएंगे कि आपका शरीर और आपका दिमाग तब बहतरीन रूप से काम करता है जब आपका पेट खाली होता है, इसका एक पहलू और है देखिए, हम सब जानते हैं कि हमारा शरीर हर समय नई कोशिकाएं बनाता रहता है और पुरानी कोशिकाएं खत्म करता रहता है जिससे हमारे शरीर का शुद्धिकरण होता रहता है लेकिन जब भोजन हमारे पैट में होता है यानि कि हमारा पैट जब खाली नहीं होता तो ये शुद्धिकरण कम हो जाता है वो सारी गंदगी जो शरीर से अपने आप बाहर निकलती थी अब वो निकलनी बंद हो जाएगी जो कुछ समय बाद आप के लिए तरह तरह की समस्याइं पैदा करेंगी देखिए योग में पैट का हमेशा साफ रहना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है किसी भी पारंपरिक प्रणाली में अगर आप देखेंगे तो आप पाएंगे कि जब भी आप किसी आयूरवेदिक डॉक्टर या किसी वैद के पास जाते हैं तो सबसे पहले वो आमेश पैंट की सफाई करते हैं क्योंकि वो जानते हैं कि आपकी ज्यादातर समस्या पेट साफ ना होने की वज़ह से ही है सिर्फ एक दिन के लिए अपने पेट को पूरी तरह से साफ करने के बाद महसूस करें कि आपको कैसा महसूस होता है आप अपने अंदर बहुत हलका और सुन्दर महसूस करेंगे हर दिन आपको इसी तरह महसूस होना चाहिए आम तोर पर पारंपरिक रूप से घी को पहले निवाले के रूप में खाया जाता है घी एक चिकनाई वाला पदार्थ है जो पूरी आहार नली को चिकनाई देता है आपको सबसे पहले इसे ही खाना चाहिए ताकि यह भोजन पाचन को आसान बना दें जब आप बहुत मसालेदार भोजन खाते हैं तो उसे खाने से पहले आपके भोजन पर घी की परत छड़ाना बहुत अच्छा होता है घी का महत्व यह है कि यह आहार नली को साफ रखता है तो जो व्यत्ती घी का उचित तरीके से सेवन करता है उसका पेट हमेशा साफ रहेगा क्योंकि वहाँ कुछ नहीं चिपकता, वहाँ कुछ भी लंबे समय तक ठहर ही नहीं सकता पेट का कैंसर, आंत का कैंसर, आजकल यह बहुत ज्यादा हो रहा है तो अगर आप एक निश्चित मात्रा में घी का सेवन करते हैं, तो यह घठना बहुत कम हो जाती है लेकिन उसके लिए घी सही गुणवत्ता का होना चाहिए सही तरीके से गाई या भैस के दूद से बनाया जाए अगर घी को उचित तरीके से गाय या भैस के दूद से बनाया जाए तो इसके कई महत्वपूर्ण फाइदे होता है शिश्य ने सवाल पूछा कि गुरुदेव पाचन क्रिया तुम्हें कुछ-कुछ समझ गया हूँ लेकिन आप ये बताईए कि आपकी तरह सूर्य जैसा तेज पाने के लिए चमकता हुआ चेहरा प्राप्त करने के लिए क्या प्रक्रिया अपनानी चाहिए गुरु ने इसका उत्तर देते हुए कहना शुरू किया कि देखिए आज के समय में बहुत सारे लोग सुबह उठते ही खाली पेट चाय पीते हैं चमकता हुआ तेजस्वी मुख पाने के लिए हमें कुछ प्रक्रिया नहीं अपनानी हमें बस अपनी दिन चर्या सही करनी है अपना खान-पान सुधारना है सुबह खाली पेट चाय पीना जहर के समान होता है वो धीरे-धीरे आपके अंदर आपकी आँथों को कमजोर कर देता है पेट में धीरे-धीरे ऐसिडिटी होने लगती है और अपने आप मन और मस्तिष्क सुस्त पढ़ते जाते हैं सुबह उटते ही तुम्हें तांबे, चांदी या मिटी के बरतन में रखा हुआ पानी पीना चाहिए लेकिन चांदी और मिटी की तासीर ठंडी होती है इसलिए कफ, अस्थमा या दमा जैसे रोगी इसका उप्योग ना करें रात में आपने चांदी तांबे या मीटी के बरतन में पानी रख दिया और सुबह खाली पेट बिना दातून किये हुए उसे पी लिया शिश्य ने सवाल किया कि गुरु देव बिना दातून किये हुए अगर हम वो पानी पीएंगे तो हमारा बासी थूक हमारे अंदर ही चला जाएगा गुरु ने उसे बताया कि वो तो अच्छी बात है क्योंकि बासी थूक औशधी के समान होता है गुरु ने चेतावनी दी कि देखिए जिन लोगों को अलसर, टीबी, अनिमोनिया हैं उन्हें खाली पेट पानी नहीं पीना है तांबे के बरतन में रात में रखे हुए पानी में उसके संसकार मिल जाते हैं तांबे के गोण उस पानी में आ जाते हैं और वो तांबा हमारे शरीर में जाकर बहुत से लाभकारी फायदे करता है गुरू ने चेतावनी दी कि अगर मजबूरी ना हो तो प्लास्टिक की बोतल में कभी पानी मत पीना क्योंकि प्लास्टिक की एक ऐसी सनरचना होती है जब वो गर्म तापमान पर आता है तो प्लास्टिक धीरे धीरे रे पिघलना शुरू हो जाता है और जब वो बहुत बारीक स्तर पर पिघलता है तो उसके कारण उस पानी में मिल जाते हैं जो हमारे शरीर में जाकर कैंसर का कारण बन सकते हैं देखिए ये पानी पीने के बाद अपना पेट अच्छे से खाली करने के बाद आप आमला और सबजियों का रस पी सकते हैं आप पीने में कुछ लोगों को थोड़ा कड़वा लग सकता है लेकिन जहां पर शरीर को इतने सारे फायदे हो रहे हो वहाँ पर थोड़ा कड़वा पन तो बरदाश्ट किया जा सकता है गुरू ने बताया कि ये भी सचाई है कि हर दिन एक जैसा खाना नहीं खाया जा सकता तो जीज दिन तुम आवला और सबजियों का जूस ना पी सको उस दिन आपको दही खाना चाहिए दही बहुत ही बेहतरीन आयूरवेदिक आउश्टी के रूप में इस्तिमाल हो सकता है अगर उसको सही से इस्तिमाल किया जाए तो हमारे शरीर में बहत सारी बीमारियों को वो जड़ से खत्म कर सकता है दही की एक पर्याप्त मात्रा लेकर उसमें गुड़, शक्कर या मिश्री का मिश्रण जरूर कर ले ताकि आपको वो दही खाटा राना लगे अगर दही में गुड़ मिलाते हैं तो गुड़ बहुत ज्यादा नया नहीं होना चाहिए गुड जितना ज्यादा पुराना होगा उतना ही लाभh कारी होगा और दही को थोड़ा पतला कर ले पतला होने के बाद वो आसानी से हमारे शरीर में जा सकता है और उसको पचने में भी ज्यादा ऊर्जा शरीर को नहीं लगानी पड़ती आयुर्वेद के गणित के हिसाब से अगर आप सुभह इन प्रक्रियाओं का पालन करते हैं तो आपके चेहरे का तेज बढ़ने लगेगा उस पर चमकाने लगेगी जल्द ही लोग आपसे बोलना शुरू कर देंगे कि भाई आपकी उम्र इतनी ज्यादा हो गई तो वो भी सन्यासियों जैसा तेजस्वी हो सकता है शिष्य ने आखरी प्रश्न किया कि गुरुदेव मुझे ये दो नियम तो अच्छे से समझ में आ गए है पहला नियम अपने पेट को खाली रखेंगे तो हर बिमारी से मुक्त रहेंगे दूसरा नियम की हम अपने चेहरे पर ओज और तेज कैसे प्रकट कर सकते हैं बस एक आखरी समस्या का समाधान और करवाना है मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि जैसे जैसे आदमी की उम्र बढ़ती है तो उसके आखों की और उसके दिमाग की क्षमता कम होती जाती है तो उस क्षमता को बरकरार बनाए रखने के लिए किन नियमों का पालन करें या फिर क्या खान पान अपने दैनिक जीवन में अपनाएं गुरू ने खुद की तरफ इशारा करते हुए कहा कि जैसे जैसे उबर बढ़ेगी वैसे वैसे बुद्धिमान होते जाओगे बस मैं जो नियम बता रहा है उनको ध्यान से सुन लो सुन लोगे तो सारी समस्याएं हल हो जाएंगी सबसे पहले सफेद कद्दू के ओशधिये गुणों के बारे में जानो आयुरवेद के गणित के हिसाब से सफेद कद्दू का जूस कैंसर को मिटाता है और साथ ही दिमाग की तीक्षनता को बढ़ाता है तीक्षनता यानि की तेज, बारीक, बुद्धी लेकिन ये समझ लेना कि सफेद कीड़ा का जूस ठंडा होता है इसलिए अस्थमा और जिनको सर्दी जल्दी पकड़ लेती हो ऐसे लोगों को सफेद कद्दू के जूस का सेवन नहीं करना है दिमाग और आँखों को तेज करने के लिए जो अगला नुस्खा में बता रहा हूँ वह हर कोई कर सकता है बलकि हर किसी को करना चाहिए पांच देसी बादाम की गिरी जो छोटी वाली होती है क्योंकि वहीं देसी होती है बड़ी वाली में इतने गुण नहीं होते हैं इतना छोटी वाली गिरी में होते हैं पांच छोटी बादाम गिरी और एक अखरोट रात को पानी में भिगो दो सुबह उनके छिलके उतारो और उन्हें किसी पत्थर के खरल में याद रखना पत्थर का खरल किसी ऐसे वैसे बरतन में नहीं क्योंकि इससे उसकी गुणवत्ता खत्म हो जाती है उस पत्थर में ये डालने के बाद उसे मतना शुरू करो धीरे धीरे जब आप उसे पिसेंगे तो वो बारीक होने लगेगा और उसके बाद उसमें दुद डालना शुरू करो उपर से दूद गाय का होना चाहिए वो सबसे ज्यादा बेहतरीन रहेगा दिमाग के लिए इस्तिमाल करने को भैस या बकरी का भी कर सकते हैं लेकिन गाय का दूद सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है जब दिमागी समस्याओं के बारे में बात आती है तो अब उस बादाम और अक्रोट को दूद के साथ पीसना शुरू करो धीरे धीरे जितना आप पीसेंगे उतनी उसकी गुणवत्ता बढ़ती जाएगी अब कुछ लोगों को लग रहा होगा कि दूद के साथ हम बादाम यूँ ही खा लें तो या फिर पत्थर के खरल में पीसने की बजाए उसे मिकसर में पीस लें तो मैं बताता चलूँ कि पत्थर के खरल में उसे पीसने के बाद उसकी गुणवत्ता सौगुना ज्यादा बढ़ जाती है अच्छे से गाए के दूद में पीसने के बाद जब आप इसका सेवन करेंगे तो आपकी आँखें और आपका दिमाग इनके लिए ये बहुत ही लाबकारी रहेगा जिन लोगों को भूलने की समस्याएं होती हैं जो चोटी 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 चीज़ें रखकर भूल जाते हैं जो लोग दिमागी रूप से परेशान रहते हैं तनाव बना रहता है चीज़ों के बारे में ज्यादा सोचते रहते हैं ऐसे लोगों के लिए ये एक ठंडाई का काम करेगा उनके दिमाग में एक ठंड़क पहुँचाएगा जिससे उनका दिमाग अपने बेहतरीन स्तर पर काम कर पाएगा शिष्य ने ये नियम अच्छे से कंठस्ट कर लिए और उसके बाद घर जाने के लिए अपने गुरू से आग्या मांगी शिष्य अपने गुरू से आशीरवाद लेकर अपने घर की तरफ प्रस्थान कर गया तो दोस्तों कैसी लगी आज की कहानी अपनी राय हमें कर्मेंट में जरूर बताएं अगर अच्छी लगी हो तो ओ इस वीडियो को और लोगों के साथ शेयर करें तो चलिए दोस्तों अब हमारे दूसरे कहानी की शुरुआत करते हैं दूसरी कहानी सिर्फ साथ दिनों में सब को पीछे छोड़ दो सच कहा तो मुझे यह भी नहीं पता कि सफल होने के लिए किस गुण की आवशक्ता है इसलिए मैं उन गुणों के बारे में जानने के लिए ही आपके पास आया हूँ कृपया मेरा मार्ग दर्शन कीजिए बौध भिक्षु ने कहा कि जिस तरह से हम बुरी आदतों से मजबूर होते हैं उसी तरह अगर हम अच्छी आदतें अपनाएंगे तो हम भी अच्छी आदतों से मजबूर हो जाएंगे और अच्छी आदतें हमें आपने जीवन में बहुत कुछ हासिल करने में भी मदद करेगी आज मैं आपको 15 ऐसी सफल आदतों के बारे में बताऊंगा जो आपको सफल बना सकती है मेरी बाते सुनकर भूल मत जाना बलकि इन सभी 15 आदतों को अपने दिमाग में याद रखना और धीरे धीरे उन्हें अपने जीवन में लाना शुरू करें क्योंकि ये आदतें न सिर्फ आपको सफलता दिलाएंगी बलकि इतना अच्छा इंसान बनाएंगी जिसे देखकर लोग कहेंगे कि मैं भी ऐसा ही बनना चाहता हूँ 15 सफल आदतों की सूची में पहली आदत है सुबह जल्दी उठना दुनिया में अगर कोई सबसे सफल और सबसे अच्छी आदत है जिसे हर सफल व्यक्ति अपनाता है तो वह है सुबह जल्दी उठना और अपना आलस्य त्यागना अगर आप दिन की पहली किरण निकलने से पहले उठकर अपना काम करना शुरू कर दें और अपने दिन को बेहतर बनाएं आप मानते हैं कि पूरे दिन में ऐसी कोई चुनौती नहीं होगी जिसे आप पार न कर सके आपके सुबह उठने के तरीके से पता चलता है कि आप में कितनी इच्छा शक्ती है अपने लक्षे हासिल करना आपके लिए कितना महत्वपूर्ण है सुबह जल्दी उठने का मतलब है अधिक प्रयास, अधिक मेहनत जो दूसरों की तुलना में अधिक सफल बनाएगी अगर आप सुबह देर से उठने की आदत से मजबूर है तो आपको पांच मिनट पहले उठने की आदत डालनी चाहिए और कुछ ही दिनों में आप सुबह जल्दी उठना शुरू कर देंगे दूसरी आदत है हमेशा कुछ नया सीखते रहना ये एक अदभुत आदत है जो हर उस व्यक्ती में पाई जाती है जिसने अपने क्शेत्र सफलता हासिल की है हमेशा अपने काम के बारे में और अधिक सीखते रहे हम जीवन मेज में जो कुछ भी सीखते हैं वह जीवन में कभी न कभी काम जरूर आता है सफल लोग अपने सपनों को हासिल करने के लिए अलग-अलग तरीकों का इस्तिमाल करते हैं उनके सपनों से जुड़ी हर बात जानना चाहते हैं जिससे उनके सपनों को हासिल करना आसान हो जाएगा भले ही बात एक लाइन की हो जिन्दगी सीखो लेकिन हमेशा कुछ नया सीखो दुनिया में ज्ञान की कोई कमी नहीं है लेकिन जिस क्षेत्र में आप सफलता चाहते हैं उस क्षेत्र में ज्ञान प्राप्त करने के लिए हमेशा उत्सुक रहें हो सकता है कि आप कुछ ऐसा सीखें जिससे आप जितना सोचा था उससे अधिक हासिल कर सकें तो इसके लिए आपको हमेशा एक बच्चे के रूप में सीखना होगा तीसरी आदत है कम बोलना और अधिक सुनना हमारे पास दो कान और एक मुह है जिससे हम सुनते अधिक है और बोलते आधा है श्रोताओं को कभी नुकसान नहीं होता और उन्हें हमेशा कुछ नया सीखने को मिलता है कम बात करने का मतलब है कम उर्जा बरबात करना लोगों से ज्यादा ना जुड़े और किसी के सामने नरम न बने किसी से बेवजह बहस न करें क्योंकि जो लोग कम बोलते हैं वे ज्यादा फाइदेमंद होते हैं जो व्यक्ति शब्द बोलता है उसमें गहराई से सोचने की क्षमता अधिक होती है जब कोई व्यक्ति कम बोलता है तो वह अपने अंतरमन से जुड़ा होता है इनके आंतरिक विचार इतने मजबूत होते हैं कि ये किसी भी सफलता को अपने घुटनों के नीचे ला सकते हैं चारवी आदत है असहमत होना और दुसरे को मना करना सीखना हम कठपुतली नहीं हैं कि लोगों की बातों पर हाँ हाँ करते रहें आप एक अलग इनसान है और आपका सपना अलग है आपके सिध्धान्त भी अलग होंगे अगर आपकी मनजिल अलग है तो आपका रास्ता भी अलग होगा और अगर आपको कोई चीज पसंद नहीं है तो इसका मतलब नहीं है अगर कोई तरीका दुसरों के लिए काम कर रहा है तो जरूरी नहीं कि वह आपके लिए भी काम करे यदि आप किसी और के तरीके का उपयोग करते हैं तो आप हर किसी की तरह होंगे आप इस दुनिया के सबसे अनोखे इंसान है और आपके जैसा कोई और नहीं है पूमने का मन नहीं है तो उन्हें ना कहना सीखें अगर आप किसान नहीं बलकि बिजनसमैन बनना चाहते हैं तो आपने परिवार को बताएं कि आप किसान नहीं बिजनसमैन बनना चाहते हैं जबरदस्ती लंबे समय तक नहीं टिकती और नहीं इससे हमें कुछ मिलता है जहां जरूरत हो वहाँ ना कहना सीखें क्योंकि इंकार करने से आप दूसरों की नजरों में तो बुरे बन सकते हैं लेकिन आपनी नजरों में कभी बुरे नहीं बन सकते ज्यादातर लोग जिंदगी में इस वज़ह से कुछ नहीं कर पाते कि लोग क्या कहेंगे अगर असफल हो गए तो लोग क्या कहेंगे इसलिए ज्यादातर लोग अपने लिए नहीं बल्कि दूसरों के लिए जिंदगी जीते हैं पांचवी आदत है सही तरीके से जोखिम उठाना सीखना जीवन में सबसे बड़ा जोखिम कोई भी जोखिम न लेना है यदि आप सही तरीके से जोखिम नहीं ले रहे हैं तो आप अपना जीवन जोखिम में डाल रहे हैं तो आप अपना जीवन बरबाद करने और एक ही स्थान पर रहने का जोखिम उठा रहे हैं सही चीजों के लिए जोखिम लेने का डर दूर करें और लोग क्या कहेंगे इसका डर भी दूर करें लोग हसेंगे और मेरा समय और पैसा बरबाद होगा इनसान को जिन्दगी से लेकर मौत तक सिर्फ तीन चीजों की जरूरत होती है रोटी, कपड़ा और मकान और इसे पाना कोई मुश्किल काम नहीं है इसके अलावा अगर इनसान की जिन्दगी से कुछ चला भी गया हो तो भी जीना आसान है लेकिन आपका मिशन सिर्फ मौत के दरवाजे तक सुरक्षित पहुँचना नहीं है एक योद्धा की तरह हर चुनौती को धूल चटाना, जोखिम उठाना, विजयता का ताज पहनना, मौत के दरवाजे तक पहुँचना है सही चीजों के लिए जोखिम उठाना चाहिए इसलिए जोखिम लेना सीखें जोखिम लेने पर आपको कभी पच्चतावा नहीं होगा लेकिन यदि आप सही जोखिम नहीं लेते हैं तो आपको अपनी कलपना से भी अधिक पच्चताना पड़ेगा चहवी आदत है जिसके साथ आप अगले साथ साल बिताएंगे साथ में से तीस सफल आदतें उस व्यक्ति को समझने की कोशिश करना है जिसके साथ आप अगले साथ साल बिताएंगे और वह व्यक्ति आप हैं आप खुद को कितना समय देते हैं और अपनी पिछली गलतियों से कितना सीखते हैं आप अपने वर्तमान को बहतर बनाने के लिए क्या करते हैं और भविश्य के बारे में क्या सोचते हैं क्या आप हर दिन दस मिनट बैठते हैं और सोचते हैं कि आपके जीवन में क्या चल रहा है मैं कहां से आया हूँ और अभी कहां हूँ और आगे कहां जा रहा हूँ आपके जीवन की सबसे बड़ी जरूरत और सबसे बड़ी चुनोती क्या है आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता अगर कोई आपको समझ सकता है तो आपके अंदर क्या भावनाएं चल रही हैं ये सिर्फ आप ही समझ सकते हैं हर दिन अपने आपको 10 मिनट दें और इस 10 मिनट में कोई भी नहीं होना चाहिए कोई किताब नहीं, कोई काम नहीं बस आप और आपके विचार इस समय आप खुद से बात करें और खुद को जानने की कोशिश करें आठवी आदत है निर्णाय लेना सीखें और तुरंत काम पर लग जाएं ऐसे कितने काम हैं जिन्हें आप आज तक टालते आ रहे हैं ऐसी कितनी चीज़े हैं जिनके लिए आपको निर्णाय लेने की आवश्यकता है लेकिन आप निर्णाय नहीं लेना चाहते हैं उस काम को टालते रहें, क्योंकि ज्यादा तर लोग निर्णाय नहीं ले पाते, क्या वे यह काम करना चाहते हैं, या वे उस रिष्टे में रहना चाहते हैं, या नहीं, बिजनस करना है या नौकरी, लोग इस बारे में नहीं सोचते, निर्णाय लेना सीखें, निर्णाय ना लोगों के पास निर्णए लेने और अपना काम करने के लिए बहुत कम समय होता है अगर आपने दिन के आठ बजे कोई काम तय या प्लान कर लिया है तो आठ बज कर एक मिनट बजे आपका काम प्लानिंग के मुताबिक दिखना चाहिए आठ वियादत जो आपके जीवन को कुछ भी हो जाए समय एक ऐकसी चीज है जिसके साथ आप केवल दोड़ सकते हैं ना तो आप संमय से पीछे रह सकते हैं और ना ही समय से आगे जा सकते हैं आज आपके जीवन में जो कुछ भी चल रहा है उसका आपको सामना करना होगा इसलिए समय के साथ चलना सीखें और आज जो आपके लिए महत्वपूर्ण हैं, उसे करते हुए आगे बढ़, क्योंकि अगर आप समय की दौड में पीछे रह गए, तो चाहे आप कितना भी दौड लें, आप कभी भी पहले जैसे नहीं रह पाएंगे जो सो रहा है, वह जरूर कुछ न कुछ खो रहा होगा, और जो जाग रहा है, वह पा रहा है, हमारे समय की उल्टी गिंती हमारे जन्म लेते ही शुरू हो जाती है, इसलिए अपना समय बरबाद न करें, बलकि इसे अपने लक्षे के लिए उपयोग करें, और खुद को जाने, बीवी आदत है अनावश्यक जंजटों को नजर अंदा लक्षे की औरे कत्रित नहीं कर पाएंगे, और लक्षे चूक जाते हैं, ज्यादा तर लोगों की गलती यह होती है, कि वे हर चीज और हर किसी में खुद को शामिल करने की कोशिश करते हैं, जिसके कारण उनकी उर्जा विभाजित हो जाती है, और वे कुछ भी महत्वपू कारियों में लगा दें, दसवी आदत है, अपने जीवन से नकारात्मक लोगों को दूर करना और सकारात्मक लोगों के साथ रहना, एक नकारात्मक व्यक्ती हमारी उर्जा को सोख लेता है, और हमारी सोच को नकारात्मक बना देता है, इसलिए ऐसे लोगों से दूर रहने क कोशिश करें मूलत कोई भी व्यक्ति अपने आजपास और सतन पांच लोगों का होता है यानि हमारे आजपास के वो पांच लोग जिनके साथ हम सबसे ज्यादा समय बिताते हैं कहीं न कहीं हम भी उनके जैसे बन जाते हैं और उनकी आदतों को अपनाने लगते हैं संगती प्रभाव डालती है और अगर आपके आसपास के लोगों को हर चीज में कमी नजर आ रही है तो उन्हें तुरंथ छोड़ दे क्योंकि ये वो लोग हैं जिन्हें गर्मियों में ठंड और सर्दियों में बारिश पसंद होती है ऐसे और लोग न तो कहीं खुश रह पाते हैं और ना ही दूसरों को खुश रहने जाहिए जैसे की मैं बस बद बातों को नजर अंदाज किया कभी भी मूर्क नकारात्मक लोगों से ना जुड़े क्योंकि उन्हें कुछ नहीं होगा और आपको कुछ नहीं मिलेगा 11 वी आदत यह है कि जब भी कोई अच्छा विचार मन में आये तो उसे कागज पर लिख लें हमारा दिमाग हर दिन कुछ नए और अच्छे विचार लाता रहता है यदि हम उन्हें नहीं लिखेंगे तो हम उन्हें हमेशा के लिए भूल जाएंगे साथ ही अगर आपके पास कोई प्लान है तो उसे अच्छे से लिखें ऐसा करने से योजना हमारे दिमाग में बैठ जाती है उन सभी चीजों के बारे में भी लिखें जिन्हें आप पाना चाहते हैं उन आदतों के बारे में भी लिखें जिन्हें आप छोड़ना चाहते हैं विचारों को लिखने से हमारे दिमाग से उन्हें याद रखने का बोज़ कम हो जाता है, और फिर हमारा दिमाग अपने नए विचारों के बारे में सोचने के लिए स्वतंत्र हो जाता है। बारहवी आदत है स्वस्थ रहना अधिक स्वर्थ जीवन शैली अपनाएं कम खाएं और अधिक पचाएं रोज सुबह प्राणायाम व्यायाम और ध्यान न सिर्फ आपको स्वस्थ बनाएंगे बलकि खूबसूरत भी बनाएंगे और अपना आत्म विश्वास बढ़ाएं स् अपनी मंजल तक पहुंचें पहली खुशी स्वस्थ शरीर है और यह बात मुझे तब पता चली जब हम गंभीर रूप से बीमार थे तेरह वी आदत है हमेशा खुश रहना और मुस्कुराते रहना कोई भी रोने वाले व्यक्ति से दोस्ती नहीं करना चाहता या उसके अपमें उम्मीद की किरण दिखेगी हो सकता है आपकी मुस्कुराहट किसी आर को उसका दर्द भुला दे मुस्कुराने का मतलब यह नहीं है कि आपको हर समय हंस्ते रहना चाहिए मुस्कुराने का मतलब है कि आपको खुश रहना चाहिए सकारात्मक रहें और सोचें कि आ और कुछ नबचाएं ज्यादा तर लोग दिखावे के नाम पर अपनी कमाई से ज्यादा खर्च कर देते हैं और फिर गरीबी से भरी जिंदगी कश्ट में गुजारें इसलिए अपनी आए को सही तरीके से बढ़ाने का प्रयास करें अपनी कमाई से कम खर्च करें और गरीबों को खाना खिलाएं लोगों के चेहरों पर मुस्कान लाने की कोशिश करें सफल व्यक्ति वास्तव में तभी सफल कहलाता है जब वह अपने साथ-साथ देश और समाज का भी भला करता है इसलिए लोगों की मदद करें और अच्छे काम करें और समाज में एक सफल जीवन जी सकते हैं और दूसरों के लिए एक उदाहरन बने गरीब आदमी को अपने सवालों का जवाब मिल गया तो उसने बहुत भिक्षु को धन्यवाद दिया और वह चला गया तो चलिए दोस्तों अब हमारे तीसरी कहानी की शुरुआत करते हैं तीसरी कहानी दोस आएगा तब तक चोरों के बीच उसकी धाक नहीं जमेगी यह सोचकर वह राजधानी की ओर रवाना हुआ और वहाँ पहुँचकर उसने यह देखने के लिए नगर का चक्कर लगाया कि कहां क्या चोरी कर सकता है उसने तै कि राजा के महल से अपना काम शुरू करेगा और ने लोहे की कुछ कीलें इकठी की और जब रात को घड़ी ने बारह बजाये तो घंटे की हर आवाज के साथ वह महल की दीवार में एक-एक कील ठोकता गया इस तरह बिना शौर किये उसने दीवार में बारह कीलें लगा दी फिर उन्हें पकड़ पकड़ कर वह उपर च की खबर दी राजा बड़ा हैरान और नाराज हुआ उसने मंत्रियों को आग्या दी कि शहर की सड़कों पर गश्ट करने के लिए सिपाहियों की संख्या दूग नी कर दी जाए और अगर रात के समय किसी को भी घूमते हुए पाया जाए तो उसे चोर समझ कर गिरफतार कर लि हो गया कि कौन से 26 सिपाही शहर में गश्ट के लिए चुने गए हैं वह सफाई से घर गया और साधू का बाना धारण करके उन 26 सिपाहियों की बीवियों से जाकर मिला उनमें से हर एक इस बात के लिए उत्सुक थी कि उसके पती ही चोर को पकड़े और राजा से इनाम ले एक एक करके चोर उन सब के पास गया और उनके हाथ देख देख कर बताया कि वह रात उसके लिए बड़ी शुब है उसके पती की पोशाक में चोर उसके घर आएंगे लेकिन देखो चोर को अपने घर के अंदर मत आने देना नहीं तो वह तुम्हें दबा लेगा घर के सारे दरवाजे बंद कर लेना और भले ही वह पती की आवाज में बोलता सुनाई दे उसके उपर जलता कोयला फेंकना इसका नतीज़ा ये होगा कि चोर पकड़ में आ जायेगा सारी स्त्रियां रात को चोर के आगमन के लिए तैयार हो गई अपने पतियों को उन्होंने इसकी जानकारी नहीं दी इस बीच पती अपनी गश्ट पर चले गए और सवेरे चार बजे तक पहरा देते रहे हालांकि अभी अंधेरा था लेकिन उन्हें उस समय तक इधर उधर कोई भी दिखाई नहीं दिया तो उन्होंने सोचा कि उस रात को चोर नहीं आएगा ये सोचकर उन्होंने अपने घर चले जाने का फैसला किया जो ही वे घर पहुँचे स्त्रियों को संदे हुआ और उन्होंने चोर की बताई कारवाई शुरू कर दी फल्व हुआ कि सिपाही जल गए और बड़ी मुश्किल से अपनी स्त्रियों को विश्वास दिला पाए कि वे ही उनके असली पती हैं और उनके लिए दर्वाजा खोल दिया जाए सारे पतीयों के जल जाने के कारण उन्हें अस्पताल ले जाया गया दूसरे दिन राजा दर्वार में आया तो उसे सारा हाल सुनाया गया सुनकर राजा बहुत चिंतित हुआ और उसने कोतवाल को आदेश दिया कि वह स्वयम जाकर चोर पकड़े उस रात कोतवाल ने तैयार होकर शेहर का पहरा देना शुरू किया जब वह एक गली में जारा रहा था चोर ने जवाब दिया मैं चोर हूँ कोतवाल समझा कि लड़की उसके साथ मजाक कर रही है उसने का मजाक छाड़ो और अगर तुम चोर हो तो मेरे साथ आओ मैं तुम्हें काट में डाल दूँगा चोर वाला ठीक है इससे मेरा क्या बिगड़ेगा और वह कोतवाल के साथ काट डालने की जगह पर पहुँचा वहाँ जाकर चोर ने कहा कोतवाल साहब इस काट को आप इस्तेमाल कैसे किया करते हैं महरबानी करके मुझे समझा दीज inne कोतवाल ने कहा तुम्हारा क्या भरोसा मैं तुम्हें बताओं और तुम भाग जाओं तो चोर बाला आपके बिना कहें मैंने अपने आपको आपके हवाले कर दिया है मैं भाग क्यों जाऊंगा उसकी बात सुनकर कोतवाल उसे दिखाने के लिए राजी हो गया कि काट कैसे डाला जाता है जोही उसने अपने हाथ पैर उसमें डाले कि चोर ने जटचाबी घुमा कर काट का ताला बंद कर दिया और कोतवाल को राम राम करके चल दिया जाडे की रात थी दिन निकलते निकलते कोतवाल मारे सरदी के अधमरा हो गया सवेरे जब सिपाही बाहर आने लगे तो उन्होंने देखा कि कोतवाल काट में फंसे पड़े हैं उन्होंने उनको उसमें से निकाला और अस्पताल ले गए अगले दिन जब दरबार लगा तो राजा को रात का सारा किस्सा सुनाया गया राजा इतना हैरान हुआ कि उसने उस रात चोर की निगरानी स्वेम करने का निश्चे किया चोर उस समय दरबार में मौजूद था और सारी बातों को सुन रहा था रात होने पर उसने साधू का भेश बनाया और नगर के सिरे पर एक पेड़ के नीचे धूनी जला कर बैठ गया राजा ने गश्ट शुरू की और दो बार साधू के सामने से गुजरा तीसरी बार जब वह उधर आया तो उसने साधू से पूछा कि क्या इधर से किसी अजनबी आदमी को जाते उसने देखा है साधू ने जवाब दिया कि वह तो अपने ध्यान में लगा था अगर उसके पास से कोई निकला भी होगा तो उसे पता नहीं यदि आप चाहें तो मेरे पास बैठ जाएए और देखते रहिए कि कोई आता जाता है या नहीं ये सुनकर राजा के दिमाग में एक बात आई और उसने फौरं तै कि साधू उसकी पोशाक पहन कर शहर का चक्कर लगाए और वह साधू के कपड़े पहन कर वहाँ चोर की तलाश में बैठे आपस में काफी बहस मुबाहिसे और दो-तीन बार इंकार करने के बाद आखिर चोर राजा की बात मानने को राजी हो गया और उन्होंने आपस में कपड़े बदल लिये चोर ततकाल राजा के घोड़े पर सवार होकर महल में पहुँचा और राजा के सोने के कमरे में जाकर आराम से सो गया बिचारा राजा साधू बना चोर को पकड़ने के लिए इंतजार करता रहा सवेरे के चार बजने आए राजा ने देखा कि न तो साधू लोटा और कोई आदमी या चोर उस रास्ते से गुजरा तो उसने महल में लोट जाने का निश्चे किया लेकिन जब वह महल के भाटक पर पहुंचा तो मंत्रियों ने सोचा राजा तो पहले ही आ चुका है हो नहो यह चोर है जो राजा बनकर महल में घुसना चाहता है उन्होंने राजा को पकड़ लिया और काल कोठरी में डाल दिया राजा ने शोर मचाया पर किसी ने भी उसकी बात न सुनी दिन का उजाला होने पर काल कोठरी का पहरा देने वाले मंत्री ने राजा का चेहरा पहचान लिया ओर डर के मारे थर-थर कांपने लगा वह राजा के पैरों पर गिर पड़ा राजा ने सारे सिपाहियों को बुलाया और महल में गया उधर चोर जो रात भर राजा के रुप में महल में सोया था सूरज की पहली किरन फूटते ही राजा की पोशाक में और उसी के घोड़े पर रफू चक्कर हो गया अगले दिन जब राजा अपने दरबार में पहुँचा तो बहुत ही हताश था उसने ऐलान किया कि अगर चोर उसके सामने उपस्थित हो जाएगा तो उसे माफ कर दिया जाएगा और उसके खिलाफ कोई काररवाई नहीं की जाएगी बलकि उसकी चतुराई के लिए उसे इनाम भी मिलेगा चोर वहां मौजूद था ही फॉरण राजा के सामने आ गया और बोला महराज मैं ही वह अपराधी हूँ इसके सबूत में उसने राजा के महल से जो कुछ चुराया था वह सब सामने रख दिया साथ ही राजा की पोशाक और उसका घोड़ा भी राजा ने उसे गावी नाम में दिये और वादा कराया कि वह आगे चोरी करना छोड़ देगा इसके बाद से चोर खूब आनंद से रहने लगा इस कहानी से हमें ये सिख मिलती है कि व्यक्ति की बुद्धी उसे हर एक नकमियाब चीज को भी कामियाब बना कर दे सकती है लेकिन बुद्धी का इस्तेमाल अगर इनसान के भलाई के लिए और खुद को बदलने के लिए किया जाए तो उस इनसान का जीवन खुशियों से भर सकता है दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि यह कहानी सुनने से आपके जीवन में अच्छे बदलाव आए होंगे आपको इस वीडियो से क्या सीखने मिला ये कॉमेंट करके जरूर बताएए और अपने परिवार दोस्तों या आपके करीबी इनसान के साथ ये कहानी शेयर करके उन्हें भी इस ज्ञान से परिचित करवाए बाकी अगर आपको ये वीडियो दिल से अच्छी लगी हो तभी इस वीडियो को लाइक कर देना और आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब न किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना आपका हर दिन शुब हो और खुशियों से आपका जीवन भरा रहे धन्यवाद नमो बुद्धाए